हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं CUET Adda247 के ऊपर। आप में से बहुत सारे बच्चों का सवाल आ रहा था कि सर जो हमारा ncet जो एग्जाम है इसका सिलेबस क्या है, क्या इसका एग्जाम पैटर्न रहने वाला है, क्या इसकी मार्किंग स्कीम है, तो उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए जिससे हम सभी को इसके बारे में सारा आइडिया लग जाए। तो चलिए जानने वाले हैं इसके बारे में कंप्लीट डिटेल को। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सभी को शेयर कर दीजिएगा जिससे मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में पता लग जाए। तो चलिए शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, अगर आप लोग इसके पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन जानना चाहते हो तो उसके लिए आप लोग इंफॉर्मेशन बुलेटिन है उसको डाउनलोड कर सकते हो कि यार कब तक आप लोग इसके एप्लीकेशन फॉर्म्स भर सकते हो, कितने आप लोगों को क्वेश्चंस मिलेंगे, कितने आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, कितना इसके लिए टाइम पीरियड आप सभी के लिए दिया जाएगा, कितनी शिफ्ट्स में यह पेपर होगा, उन सारी चीजों के बारे में आपको आइडिया लग जाएगा। तो सबसे पहले देखिए, इस एग्जाम की जब बात करते हैं तो इसके एप्लीकेशन फॉर्म्स को आप लोग 30 तारीख तक भर सकते हो, रात को ग्यारह बज के तीस मिनट तक। साथ ही साथ पेमेंट भी आप सभी क्या कर सकते हो, रात को ग्यारह बज के पचास मिनट तक कर सकते हो, 30 तारीख तक की आप लोगों की बात है। करेक्शन विंडो 2 से 4 तारीख तक आप लोगों की रहने वाली है और अनाउंसमेंट जो आप लोगों का सिटी इंटीमेशन होता है वो लास्ट वीक ऑफ मे के अंदर आप लोगों का रिलीज कर दिया जाएगा और एडमिट कार्ड आप लोगों का जो 3 दिन पहले आप लोगों का रिलीज कर दिया जाएगा, जो भी आप लोगों की एग्जाम डेट है उस तक। तो ये क्या है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन है। और यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि यार रिजल्ट जो आप लोगों का है उसके बारे में बाद में बता दिया जाएगा, लेकिन एग्जामिनेशन डेट है वो आपको यहां पे पता है कि यार आप लोगों का एग्जाम जो होने वाला है वो होने वाला है 12 जून को। तो ये सारी डिटेल्स है। अब इसके बाद में जो सबसे बड़ी बात है कि सर इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, किस तरीके से इसके अंदर चीजें हैं, तो उसको हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैं इसकी मार्किंग स्कीम है उसको बता देता हूं, या पहले मैं सबसे पहले आप लोगों को इसका जो पूरा का पूरा एग्जाम पैटर्न है, किस तरीके से सारी चीजें वो देखते हैं। तो देखो बेसिकली आपका पेपर आने वाला है 4 सेक्शंस के अंदर आने वाला है। पहले सेक्शन के अंदर आप लोगों के 38 लैंग्वेजेस हैं, जिसमें से आप लोगों को 2 लैंग्वेजेस लेना पड़ेगा। हर एक लैंग्वेज की जब आप लोग बात करोगे तो यहां पे 23 में से 20 क्वेश्चन आप सभी को करने हैं, दिमाग में बिठा लीजिएगा। इसके बाद में आप लोगों का सेकंड जो सेक्शन होता है डोमेन सेक्शन होता है, 26 डोमेन आप सभी के हैं और इनमें से आप लोगों को 3 डोमेन लेने हैं और हर एक डोमेन के पेपर के अंदर 28 में से 25 क्वेश्चन आप सभी को करने हैं। इसके बाद में सेक्शन 3 जो है वो जर्नल टेस्ट है, जिसके अंदर आप लोगों के लिए ये मैंडेटरी है, 28 में से 25 क्वेश्चन आप सभी को यहां पे करने हैं। और सेक्शन 4 की बात की जाती है तो टीचिंग एप्टीट्यूड है, जिसके अंदर 23 में से 20 क्वेश्चन आप सभी को करने हैं। यानी कि सर इसको सिंपली वे में अगर हम लोग बोले तो आप लोगों को यहां पे टोटल 181 क्वेश्चंस मिलेंगे, जिनमें से 160 क्वेश्चंस आप सभी को करने हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इसके लिए जो टाइम आप सभी को दिया जाने वाला है वो दिया जाने वाला है 180 मिनट का, यानी कि सर 3 घंटे आप सभी को इस पेपर को करने के लिए दिया जाएगा। तो देखो यहां पे आप लोगों का देखा गया है कि कैसे आप लोगों का पेपर पैटर्न रहने वाला है क्वेश्चन पेपर्स का। तो लैंग्वेज 1 है, 23 क्वेश्चंस में से आपको 20 करने हैं, या आप लोगों को सेक्शन 1 में से चूज करनी है। आप लोगों को लैंग्वेज 2 है वो 23 में से 20 क्वेश्चंस करने हैं, आपने जो पहली लैंग्वेज चुनी है उसके अलावा दूसरी लैंग्वेज आप लोगों को यहां पे चुननी है। इसके बाद में टीचिंग एप्टीट्यूड आप लोगों के लिए कंपलसरी है, 23 में से 20 क्वेश्चंस आप लोगों को करने हैं। इसके बाद में जनरल टेस्ट में से 28 में से 25 क्वेश्चन करने हैं, ये भी आप लोगों के लिए कंपलसरी है। और 3 डोमेन्स आप सभी को लेना है और तीनों डोमेन आप लोगों को अलग अलग लेना है। ऐसा नहीं है कि सर एक ही डोमेन उठा लिया 3 बार उसको लिख दिया, नहीं, तीनों डोमेन आप सभी को लेने हैं। और यहां पे क्या है, 28 में से 25 क्वेश्चन ईच डोमेन में आप सभी को करना है, यानी कि sir total number of question आपके सामने एक होंगे, जिसमें से 160 क्वेश्चंस आप सभी को करने हैं। ये आप लोगों का क्या है, पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर का आइडिया है कि यार कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे, कितने आप सभी को यहां पे करने हैं। अब सबसे बड़ी बात यह होती है कि सर इसके लिए टाइम कितना दिया जाएगा। तो जैसे ही आप लोग इसको स्क्रॉल करोगे तो ये आपके सामने देखो लैंग्वेजेस हैं, 38 लैंग्वेजेस हैं, यहां पे 26 डोमेन आप सभी को दे रखा है और यहां पे आप सभी का क्या दे रखा है बेटा, देखो यहां पे आप लोगों का जर्नल टेस्ट है, टीचिंग एप्टीट्यूड, ये सारी चीजें दे रखी है। और यहां पे क्लियर कट इसने बोला है कि आप लोगों का जो एग्जाम है वो मल्टीपल डेज में हो सकता है और एक दिन में दो शिफ्ट आप सभी के हो सकते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशंस कितने आए हैं। साथ ही साथ यहां पे ठीक है, यहां पे सबसे बड़ी बात अगर मैं करूं तो 180 मिनट का आप लोगों को टाइम मिलेगा, हर एक शिफ्ट 180 मिनट की आप सभी की होने वाली है। तो ये आप सभी का कंप्लीट हो गया है कि आप लोगों का एग्जाम पैटर्न किस तरीके से, कितने क्वेश्चंस आप सभी को हर एक में करना है। अब सबसे बड़ी बात है कि सर इसकी मार्किंग स्कीम क्या है। तो भैया मार्किंग स्कीम की जब भी बात करोगे तो अगर आप लोग करेक्ट आंसर करते हो तो चार मार्क्स आप सभी को मिलेंगे। अगर आप लोग यहां पे इनकरेक्ट करते हो तो माइनस वन की नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर आप लोग किसी भी सवाल का आंसर नहीं देते हो या मार्क फॉर रिव्यू करते हो तो जीरो मार्क्स मिलेंगे। अगर मान लो कि आप लोगों के दो से ज्यादा ऑप्शन से वो करेक्ट पाए गए तो चार नंबर आप सभी को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन कंडीशन कौन सी है कि जिन्होंने यहां पे राइट जो क्वेश्चन का आंसर है वो अगर मार्क किया है तो उनको यहां पे मार्क्स मिलने वाले हैं। इसके अलावा और भी चीजें होती है कि मान लीजिए कोई इनकरेक्ट पाया गया है क्वेश्चन तो उसको उसको अटेम्प्ट किया है तो उन सभी को मार्क्स यहां पे मिलने वाले हैं। तो ये सारी की सारी क्या है बेटा, यहां पे इनकी मार्किंग स्कीम है जो मैंने आप सभी को बता दिया। यानी कि सर आप सभी ने सारी चीजें को जान लिया कि यार इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, कितने नंबर का होगा, कितना टाइम पीरियड मिलेगा। एक क्वेश्चन करने पर चार नंबर मिलेंगे, यानी कि करेक्ट करने पर नेगेटिव मार्किंग क्या है, माइनस वन की है, माइनस वन की नेगेटिव मार्किंग है। तो I hope कि आपके सारे डाउट्स दूर हो गए होंगे और चीजों को आप लोगों ने समझ लिया होगा। अगर इसकी तैयारी करना चाहते हो बेहतर लेवल पे, तगड़े लेवल पे, तो आप सब हमारे प्रीमियम कंटेंट के अंदर जुड़ सकते हो यूजिंग द कोड Y485। इस कोड को यूज करके आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो और अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर सकते हो, क्योंकि ये जो लास्ट आप सभी के पास लगभग एक से डेढ़ महीना जो बचा है ना, इसको अपने आप में मैक्सिमाइज करना है और सिलेक्शन की तरफ कदम आगे बढ़ाना है। बेसिकली ये एग्जाम आप सभी के टीचिंग के अंदर अगर आपको करियर बनाना है, आपको डिग्री लेनी है, जैसे बीए, बीए के साथ अगर आप लोग बीएड करना चाहते हो, बीए बीएससी बीएड करना चाहते हो या बीकॉम बीएड करना चाहते हो, तो उसके लिए आप लोगों का ये पूरा का पूरा एग्जाम होता है। अगर इसके अलावा फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा, आपके सारे डाउट्स को दूर कर दिया जाएगा। Thank you and bye bye to all. मिलते हैं इस प्रकार के और सेशंस में अड्डा 24/7 सीयूटी के इस परिवार के अंदर। Bye bye to all.